असलाम अलेकुम मोग यह और आल फाइल हमाज़ दूइंग गूड अग्स्ट आजमाइ लिया लाह जी आजी आज लुट्स लेक्षर जो था था देट अज फुस्ट सेक्षर रिकारिफ फुस्ट लेक्षर रिकारिग मेंरे नुट्रिशन नौव तो दिश्कस्ट वत इस देर रोल आफ वेरियस नौट्रिएंट चाहे वो माइक्रो है उनका यह एसेंचल एलमेंट्स का मैंने आपको बताया था एसेंचल एलमेंट्स गई थी हैं एलमेंट्स उसनों आख प्लांट ही पान प्रिड्यूस करें बलकि तिमपजन अर्गिस आर्गिनेजम सिंदिस डाइट प्लाई करें वो मैंडेट्री बन जाता है अगर आप किसी भी एलमेंट को एलमेंट्स रखते हो तो उसकी वज़े से कुछ सिप्टमस develop होते हैं प्लांट में और इन सिप्टमस को आप करेक्ट करना चाहते हो तो आपको वही नूट्रियंट एपलाई करना है जिसकी एक्से इम ट्रेन वह एलिमेंट लब नहीं वार इक थे यूजवली आचे तो आफ दो कार्बन हाइड्रोजन तो आक्सीजन यह साह चो येंचे आइकेस मतलब तो आफ दे आर यूजवली सप्लाइड दे आर यूजवली ये फाल इन आल्मूस्ट आर टाइपस आफ बयो मालेकियोल ये इस्प्लीश में कैस बयो मालेकियो सवालेबल थे तो एक ये इसथा पहाईवुल्हे नहीं आखको बताया भी था कार्भोहईड्रेटन मस्ति शू कार्बनासन फैट्स आर दियर प्रोटीन जार दियर वाइटमिन जार दियर और नुकलिक एसेडस नुकलिक एसेडस वो ताया मतलब को ऐकेस आरगेनेजमस मजागे तो युशू बिल्डिंग भलाके साप और वाडी आर सिंपली दा बयो मालिक्यूलस यू तमाम बयो मालिक्यूलस ची रब्बन वनाई मेत का है नहीं कार्बनिक हाइड्रोजनिक तो अक आपद्फिसंस एक्जिस्ट गाचे साप डिप्षिंसी आइस असोचिए दिप्षिंसी आप बयो मालिकूलस को तरहे मतलब को सिट्रक्चरल नेजर यूस आरगेनेजमस सुचो सुच्छ वार्या ज्याद वेक तैम पाते तमाम प्लांटनमाज अगर तो युशू अगर तो एने में जो सोर्स पेनर्जी और तो मेंक क्या होता है वह बनों क्या होता है बेसिक सोर्स प्लाट टरा थे मिट्चेशATE एडिस गुलकोज इस एक्च्वेड प्रैक narcissus होता है during the process of photosynthesis यह सब तो जानते हैं photosynthesis जो आर्गेजमस मस लगन जुर्रत glucose produce करना एंड यह ही glucose बेसिक source of energy it is the basic source of energy क्योंकि glucose को ही आप इस्तेमाल करते हो फिर respiration में तो आप इससे निकालते हो ATP उसका मतलब है तमाम प्लांट नमस जो आर्गेजमस मतलब को प्लांट नमस जो बेसिक source of energy डाइस ग्ल्कोस यहाँ बास चो कंटें करन कार्बन हाइड्रोजन तो oxygen ज्याद म्यागदार इसमास इसलिए यह कर इमन आप इसलिए प्लांट नमस देप्शन सी गाइस यह बेसिक source आप energy डाइस ने डावलप के आड्योजन आप चो आर्गेजमस मतलब जो पर ग्रोथ एंड डावलापनेट चो कि ग्रोथ डावलापनेट चो आर्गेजमस मतलब मीडियन इवन energy सी कारने मगर सा energy सी सापला इवन कारने इंदा फारमाफ एटीप सुई एटीप इवन प्रेड्यूस कारने फ्रम ग्ल्कोज ग्ल्कोज चो प्रेपियर गसन दूरिंग प्रासस आप फोर्टो सिंथिस मगर फोर्टो सिंथिस मतलब ची फिक्जेशन गसन आप कार्बन डाय ओक्साइड एड यह थिस आररसीज ए प्रयर्कोस उर्मेशन दार्म ग्ल्कोज ग्ल्कोज गता सब्सक्राइड अग्रध इसी यह उर्ब्सकार एक साथ आर्गेंनर आप अजये डी पारामध अकरम आप अटीप बडावल कोज प्रेब सार्गें तो देप्र हो फोटो सेजे़ दॉटनी मारह लोग दॉटर आसा उटीजेट लेटें है अहांसा कारपूर हाव आजयेशन वार्या जादे रुश्ट आर्गेंनियस्मा आु यो structural component चो सुचु बनिमुद carbon hydrogen उत्व oxygen यह आपको दिमाज में रखना है carbon hydrogen oxygen युच्छ एक्ट गसन as it is used for making used for making structural components of cells structural components of cells मतलब ऐकी सेलमजीम basic components चा आसन त्यम structural components बनावने खत्र शो लगन जुर्णा carbon hydrogen oxygen गो carbon hydrogen oxygen इस्तेमाल होता है एक सेल के structural components को बनाने के लिए for example aquatic organism अगर तो यह विशुव यह carbon hydrogen चो आकर गसन इन दा फारम आप carbonators and bicarbonators को अगर इस aquatic animals निमाओ तो यह विशुव पाने यह मन aquatic animals चो carbon hydrogen aquatic animals चो carbon hydrogen तो oxygen आकर गसन इन दा फारम आप carbonators and carbonates and carbonators लेकिन अगर आप देखोगे दोनों में क्या है दोनों में carbon में है hydrogen है oxygen है यह चुछ थावन याद यह क्या carbon hydrogen तो oxygen हाँ चो बयो मालिकिल उस बनावने ख़दर लागन जोड़ा carbon hydrogen oxygen हाँ चो प्लांटन मस basic source of energy बनावन that is glucose carbon hydrogen तो oxygen हाँ चो amelon मस लागन जोड़ा structural components of cells बनावने ख़दर या प्लाडन मस लागन जोड़ा structural components of cells बनावने ख़दर लाई aquatic amelon मस चुछ आकर गसन इंदा फार्मा bicarbonators and carbonators मगर दश्वय carbonator तोन या bicarbonator तोन तोन दश्वय हाँ साची contain carbon hydrogen तो oxygen यह है पहला जो हमने बताया carbon hydrogen और oxygen अब उसके बाद है nitrogen nitrogen ध्यान चुताओं nitrogen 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 दूसरा है nitrogen इस पे ज्यादा ही आप तबज़ा दोगे सबसे पहली बाद इसको absorb किस भार में किया जाता है वो मैं आपको बताना जाता हूँ इसको absorb, it is absorbed in the farma अगर तो यह उच्मुत आयसा हूँ nitrogen चो absorb किसा है in the farma nitrite nitrate NO2 negative NO3 negative and ammonium positive इथा जो जाँ nitrogen चो absorb यह वन करना NO2 negative farma NO3 negative farma and ammonium positive farma ठीएक चासा nitrite nitrate ammonium आयानन माज चुए absorb यहन करना NO3 negative farma यह आपको दिमाग में रखना है nitrogen को absorb किया जाता है in the farma NO2 negative NO3 negative and NH4 positive आयान लेकिन सबसे ज़्यादा इसको इस farma में absorb किया जाता है it is mainly absorbed in the farma NO3 negative आयान वाई अब यहाँ पे हमें देखना है कि इस nitrogen की importance क्या है plants में अगर तैब उचू हडओ proteins vitamins hormones the nucleicid contain करन enormous concentration of nitrogen हमारे पास proteins है हमारे पास vitamins है हमारे पास nucleicid है और हमारे पास hormones है उनमें ज्यादा concentration है used for the man formation आ उचू लगन जुरत bananas hormones proteins हमारे पास है इसी तरह से हमारे पास है nucleic acids nucleic acids इसी तरह हमारे पास है ये vitamins अगर तैब उचू ये शश्ववई substances organic compounds चो contain करन enormous concentration of nitrogen उचू ये नाइटरोजन important इस उचू crucial element एक इस organism ख़द रहा अगर तैब उचू ये maristimatic regions ची प्लांटस मसा आसन तीह इस growth development ची mediate इवन करन nitrogen से it is associated with growth and development of maristimatic regions in प्लांटस associated with growth and development उचु करना growth तबे development growth development development of maristimatic regions जो maristimatic regions in plants प्लांटस मसा इम basic region जो maristimatic regions the regions which are always in a continuous state of division and growth division and reduction are कामली called as maristimatic regions such regions undergoes the process of growth and development only because of nitrogen and now ये metabolically active cells मतला metabolically active cells continuously divide and redivide ची करना तीम मसा अगर तो growth करने इसा नाइट्रोजन जुलाजन जुलाजन अगर प्लांटस मसा metabolically active cells जो metabolically active cells ये metabolically active cells इसा इसा नाइट्रोजन मसा इसा इसा नाइट्रोजन गो इन metabolically active cells in plant the growth and development is continuously mediated by nitrogen अगर आप देखोगे नाउ उसके बाद प्लांटस में एक स्पैस्पिक रिजन होता है स्पैस्पिक पार्ट होता है प्लांटन मसा स्पैस्पिक रिजन आसन ताच्छ बना कुलूरोफिल इस कुलूरोफिल चुलूरोफिल बनाउंग खात्र चुलूरोफिल नाइट्रोजन नाइट्रोजन इस यूजर फार्द मैनिफेक्चर आफ कुलूरोफिल रेस्पांसिबल फार्द एब्जाप्शन अप्लाइड जूरिंग दा प्रोसस आफ फोटो सिंथिस अच्टोर इस फेक्रिन नाइट्रोजन चुआ आख अहाँ एसेंचल एलमेट जुसर किस प्लांट आइट्रोजन प्रापरली सप्लाइ करन मैंने आपको बताया यहाँ पे यह जो नाइट्रोजन है एब्जारब होता है नाइट्राइड नाइट्रेट और अमूनियम आयान की फार्म है एनो थी नेगेटिव आयान फार्म ची बेसिक फार्म सा नाइट्रोजन नाइट्रोजन ची आखके इम्पॉर्टेट्ट एसेंशल इलमेट युजए किस प्लाइट असमाज बाइसे सप्लाइ कारून काइंड नियुवसली ताइट पद गो फास्फोर्स फास्फोर्स सी सबसे पहली बाद फास्फोर्स को फास्फेट्स के फारव में अबसारव किया जाता है या चुझाओं चुझाओं जिखनाओं यह इंवाइड यह इस फार्स पोर्स प्राइटास होता है यह का मतलब है उन को ब्रेग किया जाता है जब इस निकलाता है वह फासपोर्स अब्जारब किया जाता है वो Soil में में एंटर होता है तो तो Soil में उसको एबसार्ब किया जाता है विदहलका प्रुट्स विष्थावन यहाद को ताइल मतलब गो वासपौरू उस चो आ कर गासां राकन मस राकन मस छी वैदरिंग poking वेद्रिंग मतलब का इसे ब्रेकदावन फ्राक्स यह ब्रेकदावन ची गासां विद अधर पाउज़ पाक्ति आप स्था नाव उसके बाद फास्पोरिस अगर आप देखो कि यह आपको दिमाग में रखना है यह सेल मेंबरीन का बेसिक कानस्चुएंट है लेकिन वहाँ पे अगर आप देखोगे यह आकर होता है इन फारमा फास्पोलिपिडस यह आपको दिमाग में रखना है सबस्क्राइब कानस्च चाहे पारी कानस्च में घ्लाज़ी अजयत घनल फास्पोलिपिस अर्य platform usingバτι médico आपने नुकले टाइड Estados पर्स पॉर शु। इत्यो आपस पोल्क ज्यान मिलय आपने आपने careful pot अपने अीित हों परनग करीखनवय ममोर्ट आपने मत्यूंघर चाहिए अपने मोर्स रखने सेखअ बने गहाए गो आपने यह नि उपस्पोर स्थी बेसिक का नियुकलियोर टायर स्ट्राइड वह फास्पोरर वन अगार अगर भी अगर तोओं से अल जो एनर्जी कमपाउड लुस्ट एक मैं आपको बताता हु आपको बताना चाहता हमारी सेल्स में चाहे वो ब्लांत हो मैं मैं या मैं इक्रोर गिन वो एनर्जी अगर तो एनर्जी करंसी जो हम में होती है मतलब यहां इस टूर्ज था ऐनर्जी करंसी आप स्यल यह एटीपि आप खुद ही देखो-एटीप एटीप का मतलब है अडॉसीन भाइट फासफेट वो तो मतलब को यूष्ञ शू कंतें करंतें अधिप चुछ कंट from CSS मजचिए.. चाहे सुइपानटा हैस्तन.. इमला हैस्तन.. ..mikro-organism.. याहेमन लगान जहे इमन सहर्नी मजहबचू लगन.. जुर्रा.. पा- A-T-P बनावन ख़द्र Phosphorus.. इसी तरह से इम्ति Phosphorylation reactions सब्सक्रीन कोई इक शेलमाज इम्ति Phosphorylation.. थिम्स्वेस्वारी रिक्षिंग क्या्या ओकार Dragormus…. येल भी इनवाराउड टारिम्स्वारी बीजारी येलकशनांाा.. अपोरियोक असमें सफ तलो.. इुक्रावार टार। को येले सलो… इनलडिरी येलक्षिंग में चर्डाय क्या ना? addition of passports सा reaction यतमस passports यह add करन तच्छिमना passport relation गो सारे passport relation reactions रिक्वायर करन passports तमाम passport relation reactions requires passports इन सब में passports की जुर्रत पढ़ती है ये आप लोगों को अपने दिमाग में रखना है उसके बाद हम केल्शम के पास जाएंगे केल्शम आपने देखा होगा केल्शम को एबजारब किया जाता है as CO2 positive ion केल्शम इगो passports इम ची बेसिक फीचर ज्याद था वह इम रोज देर इम लागे ने तो इस दुराद बारकर पुछी नेट आसमास ये तीच्छो तो इस एग्राम केल्शम चो आख प्लार्ट एबजारब करने इंद फारमा इट इस एबजारब होता है एबजारब एज CA2 positive ion केल्शम को एबजारब किया जाता है इंद फारमा calcium 2 positive ion नाव सी द्यांच थावल इस केल्शम चो एकिस पलार्ट आसमास लागन जूराब उश ये उजवरी लागन सेलवाल बनावन मागर जूरिंग सेलवजान एमसाद सेलवजान चीकासन मादलाब नामाराब सेलवची इंक्रीज कासन सेलवची दिवायाद काराण तार दोराण च्छी सेलवाल बनावन मागर सेलवाल बनावन ऐस– heures हाभा चू लागन जूराद आसे है अब यह अब्को दिमागानट powers इसेग है उसे- हाभात च्छी दिवाल्ट आसमास तार शर्न वार्ची इंक्ञ фильма नामन जूरी पंटिग Gueln ढाँ नामन क्योर्षप लिठाल नवल्ट कि अरी किसे ऐसे कार्व एक्जा आउमिल्स में दीज़ीर लेसं सब्सक्राइब इचा थे हमिधों ітजिए च्लिबेंगी ईलम उस द्वारोम यह सब्सक्राइब्ट तेकर सेल वल शार्ट सेल प्रीवाल सिकंड़ी वाल बोर आंट प्रीमिरि वाल तें अंब्रम्यां शार्चाँ सेमेटिक मिटीरियल वकूर मिटीरियरीुर्च इनके भीट में होता है चल्शम पेक्टेड्य अबह्ध याँ पनहीं त्विक ऑलेम्ला इसको as calcium pectate and so calcium pectate to contain करन calcium calcium चो आख प्लांट अबसारब करन as CO2 पाजट हो यान calcium चो लगन जुर्ण जुर्ण बनावन during cell deugen cell वाल असमा चो calcium आसन in the form of calcium pectate so चो आकर गसन in calcium in middle lambda now यहाई calcium चो लगन जुर्ण बनावन ख़त्र mitotic spindle सुपिंडल फार्मेशन अगर तो ही बुछो mitosis माच चो सुपिंडल अपारेटास बनन सुपिंडल अपारेटास बनावन ख़त्र शुर्ण जुर्ण जुर्ण चैल्शं उसके लिए हमें इस्तेमाल होता है क्यल्शं it is used for me for the synthesis of it is used for the synthesis of it is used for the synthesis of mitotic spindle mitotic spindle mitotic spindle बहिंता हूँ और spindle apparatus spindle apparatus यहाँ चो एक्चुली दोन सेलां एक सक निश अपारेट करन go mitotic spindle बनावन ख़त्र या spindle apparatus बनावन ख़त्र चो आश निश लागन जुर्ण क्यल्शं calcium उच एक्ट कासान एक्ट इसाओ activator of several enzymes यह activator it is used as an activator of several enzymes वारियां enzyme नुष बेसिक activator युच्च that is calcium it is used as an activator of several enzymes वैस्च? calcium चो आख plant एप्जार्ब करन इन्द फारम आप calcium पास्ट हुआ यान calcium उच लागन जोर्ण तरक इस प्लाँट अब उसके बाद हम पोटाशियम के पास जाएंगे पोटाशियम देखें पोटाशियम को एक प्लांट एबसार्ब करता है as K-positoryon सबसे पहली बात जो मैं आपको इसके बारे में बताना चाहता हूँ that is plant as much opening and closing of stomata that is mediated by potassium इसे रिगुलेट करना रिगुलेट्स opening and closing of leaves stomata stomata is musyου aasan usually lipsymasa asan ож stomata open carundi close carnais gomeim che like यह potashasham potassium potassium and silicon इसे अप्से पास है इसे रिगुलेट्स प्रेट्स ने, गार्ड्स यसा आँ एड़ासा मैं प्र्ड़ा है ऑड़ासम बड़ाप यह गार्ड से लस्मस आप में चाहिए क्लोरोप्लास्ट यह क्लोरोप्लास्ट है अब क्या होता है इस गार्ड सब क्लोरोप्लास्ट से एश्पाजडोयान निकलाता है साइडोप्लासर यहां पे और यहां से बाहर जो है के पाजडोयान यह के पाजडोयान अंदर treat किया जाता है salute आप खुली देखो जब आप अंदर salute की concentration ज्यादा करते हो salute की concentration ज्यादा होने की वज़से अंदर का solution hypertonic बन जाता है जब यह hypertonic बन गया तो वो absorb करेगा water को जब यह water को absorb करेगा तो उसकी वज़े से तर्जिटिटी बढ़ जाएगी जब यह तर्जिटी बढ़ जाएगी तो सिटो मेटा ओपन होगा चलिए आपको याद रखना है कि आप लोग को दिमाग में रखना है आप इसे निकलते है है इसमें और अचैन यहाँ से निकलते है इसमें अंिड़ाटिएं यहाँस कर रही है यह सुलट ही है तो सुलोड की का सब get क्राइक आप्या पर इंक्रीस कर रहे हो यहां पर कर रहे हो जब सुलुट की के सब कर रहे हो तो इससे water वांथ यहां पर जाएगा वाटर जब यहां पर जाएगा तो बार इंक्रीस हैं आप सेल्थ अगर तो स्यालन हुन साइज शीवन इंक्रीस करना विल्हाल पाँ पृताश्यम आंड स्योधी कथा तो इक रिव इमैजीन इससे आलाथा आत्मस आप पृताश्यम के पाष तो आया ने चाह उड्सेल्ड इंडर केशन रिज़ नहीं के जो आप तुचासन पैलास्टिक आप चाहिए आप यह बाड़ ना यह बाड़ जाए ही बाड़ एदी नहीं यह वालस दाकर असे वह उसका मतलब है अगर आप देखोगे कि इस प्लांट असम प्राइं जो पोरान अख आरगे जो ब्गोरान जो एक्षयर करना मगर क्षreme आई बोरान जो है यह एक्षयर भुड होता है अब्गोरArt आज आई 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 आउन मतलब B2O4 तूनगेटू यह आपको दिमाग में रफना है बोरान शो प्लाट असमास एब्जार भीओन करना एज बोरीट आयान बीटू ओफोर तो नेगेट आयान मगर द्यान चुता हूं मेशा आख सो पैस्पिक फॉंक्शन ट्रानस पोर्ट आप कैल्शम यू शो मीडियेट करना मीडियेट ट्रानस्पोर्ट आप कैल्शम ये इस्ट्यमाल होता है ट्रानस्पोर्ट आप कैल्शम प्लाट असमास चु कैल्शम योन ट्रानस्पोर्ट करना विद्धा हैलप आप बोरेट आयान गो बोरेट आयान चु लगन जुरह दिया बोराँ को लगन जोरुथ इक इस प्लांट ड़ान चोंग लित्य ब्यार्गारी हफ for the growth of Poland 2 this is all about ये पहला section है इसका दूसरा section इंचालला कल पढ़ेंगे जिसमें iron, magnesium, molybidnam है, magnez है वो सारे बताएंगे लेकिन फिलाल के लिए आप यहाँ तक याद रखो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ इन micronutrients इसको किस तर से हम याद रखेंगे एक बहुत बड़ा page लेना है उस page में अलग-लग से इनको लिखना है side में इनकी functions लिखनी है फिर अपने रूम में दीवार जो है वाल जो है उसके साथ चिपकाना है रोज रोज आप एक एक complete करोगे तो 17 सारे आ जाएंगे this is all about the roll up mineral nutrients half part है इसका दूसरा part जो है वो में इंशालल अगले रेक्चर में आपको बताऊंगा चलिए खुदा आपिस